जब लाइफ आपको हिट करें, तो बदले में आप भी लाइफ को हिट करो जब जिन्दगी आपको चुनोती दे, तो हर चुनोती को स्विकार करो आपकी हार इसमें नहीं है कि जिन्दगी में आपको एक धोकर लगी और आप गिर गए गिरने में आपकी हार नहीं है आपकी हार तो गिरकर भी ना उठने में और जब गिरकर उठते हैं ना तो दर्द होता है जब कोई बड़ा failure आता है तो motivation गिर जाता है पूरी तरह से दर्द होता है दिल में जब किसी चीज़ को शित्त स्ते चाहो और वो फिर भी ना मिले लेकिन याद रखना कि जब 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 जिन्दगी आपको गिराए तो गिरने के बाद क्या आप उठने की शमता है क्या आप उठने की कोशिच भी कर रहे हो क्या आप उस ठोकर को उस हार को उस दर्द को पी करके आगे बढ़ने को तयार हो अगर हाँ तो यही वो मॉमेंट है जब आप 99% लोगों से आगे निकल कर 1% लोगों में आ जाओगे फर्क नहीं पड़ता कि आपने कितना टाइम दिया किनी इनर्ची लगाई कितने सेक्रिफाइस किये कितना पेसा लगाया जब लगा दिया है तो फिर पीछे नहीं अटना जीतना है मतलब जीतना है पस इसके लगाई कोई उप्शन लाइफ आपको ढ़ोकर मार कर गिरा थी ज़रूर लेकिन लाइफ आपको कभी भी हराती नहीं है हारना हमारी चोईस होती है हम खुद हार मानकर हार जाते हैं लेकिन जिन्दग्या में कभी भी हराती नहीं है आप किसी चीछ के लिए दिल से मेनत करो और वो आपको ना मिले ये हो सकता है लेकिन उसके बाद आप गिर कर फिर उटकर किसी चीछ के लिए मेनत करते हो वो बार-बार मिनत करते हो, उसके बाउजुद आपको सफलता ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता, दोस्तों गुदरत कभी भी अन्याई नहीं करती, अगर एक सिख्य को तस बार उचाला जाए, और अगर मैं आपसे पूछू कि तस बार उचालने पर जादा से जादा कितनी बार ह जादा हेट आया ही है, दोस्तों मैंने कहा ना खुदरत कभी भी अन्याई नहीं करती, आप बार-बार सक्सेस के लिए अलग-अलग कामों में अपनी पूरी जान डाल दो, और किसी भी एक कामी भी आपको सक्सेस ना मिले, ऐसा हो ही नहीं सकता, खुदरत में अन्याई नही इनसान को उम्र थका नहीं सकती, धोकरे गिरा नहीं सकती, अगर जित हो जीतने की, तो हार भी हरा नहीं सकती और ये हमेशा याद रखना की कमसूर आप नहीं, बल्कि आपका वक्त है और वक्त सबका बदलते है, आपस अपना कर्तव कर्म करते चले जाओ, जीत आपकी है